Hello friends, how are you? Welcome to my channel wellmade abhikhya. So आज का जो मेरा वीडियो है वो इसके ऊपर है कि बच्चों को हम प्री राइटिंग कैसे सिखाएं। सो देखिए, अब मेरी बच्ची ये जो एक्टिविटीज़ कर रही है वो इससे क्या होता है, एक्टिविटीज़ करने से एक तो ये होता है कि बच्चों की प्री राइटिंग स्किल डेवलप होती है एंड बच्चे की जो मसल्स होती हैं वो डेवलप होती हैं। एक्चुअली बच्चे जो करते हैं एक्टिविटीज़, उससे हमें फर्स्टली क्या करना होता है कि बच्चों की पेंसिल ग्रिपिंग अच्छी करनी होती है, हमें बच्चों की मसल्स डेवलप करना होता है, रिस्ट की muscles, finger muscles, shoulder muscle, elbow muscles. तो आप इस तरीके से बच्चों को एक्टिविटी के थ्रू करवाइए। देखिए अब मैं जो ये जो सेकंड एक्टिविटी कर रही है, इसमें फिंगर से वो पिक करती है एंड पिक करने के बाद ड्रॉप करती है बॉटल में। तो इससे क्या है, उसकी पेंसिल ग्रिपिंग अच्छी बन रही है। ये मसल्स जो है हमारी फिंगर, मतलब फिंगर मसल्स के लिए है, हमारी जो रिस्ट है, शोल्डर है, सबका इसमें वर्क हो रहा है। तो आप बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो हम बच्चों को करवा सकते हैं। इसमें मैंने आपको टेन प्लस एक्टिविटीज़ हैं जो इस वीडियो में हैं। और ऐसे एक्चुअली क्या होता है कि जब जैसे ही हमारा बच्चा अराउंड ढाई या तीन साल का होता है, वैसे ही हम पेरेंट्स को एक कंसल्ट होता है कि हम बच्चों को राइटिंग या लिखना कब से सिखाएं, कैसे सिखाएं और उनका इंटरेस्ट कैसे डेवलप करें। तो आप इस वीडियो में मैं आपको यही सब बताऊंगी, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं इसमें। बच्चे प्री राइटिंग करने के लिए सबसे पहले मसल्स स्ट्रेंथ करना बहुत ज़रूरी है। हम चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं और बच्चों की नीड्स को फुलफ़िल कर सकते हैं, बट हमें थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। एकदम हमें बर्डन नहीं लेना है किसी भी चीज़ का। आप बच्चों को कम से कम फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ इस टाइप की एक्टिविटीज़ करवाइए। पर डे आप सिर्फ और सिर्फ फाइव मिनट्स एक्टिविटीज़ करवाइए। इससे बच्चे काफ़ी इंटरेस्ट लेकर करते हैं। चेंज चेंज एक्टिविटीज़ करवाइए। ये देखिए आप, जो ये मेरी बेटी ये पेपर फोल्डिंग एक्टिविटीज़ जो कर रही है, इसमें काफ़ी इंटरेस्ट लेती है, वो उसको बहुत अच्छा लगता है। हालांकि सारे बच्चों को ही ये पसंद होता है, बट आप जो आपको आती हो आप वो वाली एक्टिविटी करवाइए। मुझे जो आती है वो मैं एक्टिविटी करवाती हूँ, और आप प्लीज़ मुझे भी सजेस्ट कीजिए कि मैं अपनी बच्ची को और कौन सी एक्टिविटी करा सकती हूँ। आप ऐसे पेपर दे दीजिए, उस पर सी ड्रॉ कर दीजिए या अदर अल्फ़ाबेट्स ड्रॉ कर दीजिए और एक राउंड राउंड कलरफुल पेपर का बना लीजिए सर्कल टाइप का, और फिर बच्चे को उसके ऊपर वन बाय वन रखने के लिए बोल दिए। तो बच्चा क्या है, एक तो बच्चे की फिंगर ग्रिपिंग अच्छी हो रही है इससे, और दूसरा ये होता है बच्चों की मसल्स डेवलप हो रही हैं, हैंड आई कोऑर्डिनेशन अच्छा हो रहा है बच्चों का।
और बच्चे काफ़ी इंटरेस्ट लेके करते हैं और हम सडनली बच्चों को पेंसिल या पेन पकड़ा देते हैं और लिखने के लिए बच्चों को फोर्स करते हैं। ऐसा नहीं करना है। अभी आपका बच्चा छोटा है तो आप इस टाइप की एक्टिविटीज़ करवाइए विदाउट किसी पेंसिल एंड पेन के थ्रू। आप ऐसे रखने के लिए बोलिए, वन बाय वन सारे सर्कल पे उसको रखना है तो देखिए काफ़ी कंसंट्रेट होकर कर रही है और अल्फ़ाबेट्स भी रिकॉग्नाइज़ करते हैं। तो आप इस तरीके की कई एक्टिविटीज़ बच्चों को करवा सकते हैं। ये जो है ये मैंने सी है, मैं ऐसे सारे अल्फ़ाबेट्स करवाती हूँ। और अभी देखिए कंफ्यूजन हो रहा है, उसको बीच में रख देती है फिर हटाती है। तो आप इस तरीके से घर पे हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं। स्किल्स या Pri-writing activities है ये बच्चों की, काफ़ी सारी स्किल्स डेवलप होती हैं। Pri-writing activities हैं, हम बच्चों को करवा सकते हैं। और आप इस तरीके से अब ये सेकंड एक्टिविटीज़ है, आप एक प्लेट्स लीजिए, उसमें एक पेपर रख दीजिए कलरफुल और कोई भी अल्फ़ाबेट्स रख दीजिए और उसको ड्रॉ करने के लिए बोलिए। एच रखा है उसको मैच करने के लिए बोलिए। आप इसको मैच करवा के बच्चे इससे अल्फ़ाबेट्स भी रिकॉग्नाइज़ करते हैं और बच्चों की फिंगर ग्रिपिंग अच्छी बनती है और बच्चे काफ़ी इंटरेस्ट के साथ करते हैं ये एक्टिविटी। तो आप इस तरीके से भी करवा सकते हैं। और आप ये जो एक्टिविटी है ये आप बच्चों को एक ब्लैंक पेपर दे दीजिए, उस पर कुछ shapes ड्रॉ कर दीजिए और उसको फिल करने के लिए बोलिए, वो करा सकते हो। देखिए मेरी बेटी को ये एक्टिविटी मेन मेरी इस वजह से है because मेरी बच्ची को वॉल पे राइटिंग करना बहुत पसंद है। तो इस चीज़ को हटाने के लिए मैंने क्यों ना सोचा कि फ़्लोर पर कुछ कर दिया जाए जिससे कि वो बॉल पर राइटिंग ना करे। तो ये मैंने फ्लोर पर कर दी है तो वो फ्लोर पर करती है। फ्लोर पर एक्चुअली क्या होता है कि हम ईज़िली क्लीन कर सकते हैं, बॉल पर क्लीन नहीं होता है। तो आप इस तरीके से भी करवा सकते हैं। ये डिफरेंट एक्टिविटी है, आप बच्चों को करवाइए। हमारा मेन फोकस है बच्चों की Pri-writing स्किल्स डेवलप करने का। आप ऐसे एक मतलब ड्राइंग बुक्स ला कर दे दीजिए बच्चों को और उस पर कुछ भी ड्राइंग्स बनी है उसको फिल फिल करने के लिए दीजिए। बच्चे पहले अंडर द लाइन करेंगे, आउटलाइन करेंगे, कैसे भी करेंगे आप करने दीजिए, कोई इंस्ट्रक्शंस मत दीजिए आप बच्चों को। और ये बिल्डिंग्स ब्लॉक्स हैं जो आप बच्चों को ला कर दीजिए और ये बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, इसको करवाने के लिए जिसे हैंड eye coordination बहुत अच्छा होता है।